तो दोस्त जीवन में कभी भी, लाइफ में कभी भी सुन लीजिए यार, चेहरा नहीं देखना होगा, ठीक ना, सुन लीजिए बातों को अच्छा लगेगा। जीवन में कभी भी अगर आपको लाइफ में व्यक्ति चुनने का अवसर मिले, ठीक, यानी कि आपको अपने काम के लिए कोई सी भी व्यक्ति का चुनाव करना हो तो उसमें तीन गुण विद्यमान होने चाहिए। ये तीन गुण कांट ने दिए हैं जो कि नीति शास्त्र इथिक्स में बताए गए हैं, ठीक, उसी के अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ। सच में सुन लीजिए, जिंदगी भर वो व्यक्ति आपके लिए परफेक्ट होगा। उनमें कौन से गुण विद्यमान होने चाहिए? तीन तरह के गुण किसी भी व्यक्ति में विद्यमान हो तभी आप उसे चुने। सुनिए, पहला गुण पहला गुण होता है सत्यनिष्ठा, यानी कि ऑनेस्टी जिसे बोलते हैं, ईमानदारी, ठीक ना। किसी भी व्यक्ति में अगर ईमानदारी हो तभी उसे चुने। दूसरा गुण क्या है कि उस व्यक्ति में ईमानदारी के साथ साथ वह बुद्धिमान होना चाहिए, यानी कि वह अपने टैलेंट से भी काम ले सके, अपने दिमाग से भी काम ले सके। जब आप किसी टाइम पे ना हो तो वह खुद कॉमन सेंस लगा के वह काम कर सके, ठीक ना। इसे कहते हैं ईमानदारी के साथ साथ आपकी बुद्धिमत्ता, ठीक। तीसरी चीज, या तीसरी चीज है एक्टिवनेस, यानी कि वह आलसी ना हो। जब भी आप उसे काम दे, जब भी किसी प्लान के बारे में बताए, फटाक से वो काम पे लग जाए, तुरंत एक्टिव हो, ठीक ना। ये तीन गुण अगर विद्यमान है, ईमानदारी, ठीक ना, बुद्धिमत्ता और एक्टिवनेस, ये तीनों गुण अगर किसी व्यक्ति में विद्यमान है तो वो परफेक्ट व्यक्ति है आपके लिए, काम के लिए परफेक्ट, सोचना नहीं होगा। और ठीक, अब मान लीजिए ईमानदारी नहीं है, ठीक, सत्यनिष्ठा नहीं है, लेकिन वह व्यक्ति बहुत ईमानदार नहीं है, ठीक, ईमानदार नहीं है, लेकिन वह बहुत टैलेंटेड है, बहुत दिमाग से काम लेता है, ठीक, बहुत दिमाग उसके पास, यथा दिमाग है, लेकिन और वह एक्टिव भी है, काम करने के लिए भी एक्टिव है और उसके पास दिमाग बहुत है, लेकिन वह ईमानदार नहीं है। तो क्या करेगा वो, आपको काम को तो बहुत जल्दी ग्रो कर देगा, लेकिन आपको चूना लगा देगा। कब चूना लगाएगा, कहाँ पे चूना लगाएगा ना, कोई इसकी भनक भी नहीं लगने देगी, ठीक ना। तो ऐसे व्यक्ति से सावधान रहे जो कि ईमानदार ना हो लेकिन बुद्धिमान तो है और एक्टिव भी है, ठीक ना, वैसे व्यक्ति से दूर रहे भाई, उसे व्यक्ति को ना चुने, ठीक। मान लीजिए कि उस व्यक्ति में ईमानदारी तो है लेकिन और बुद्धिमान नहीं है, ठीक ना, और आलसी टाइप का है थोड़ा, तब ऐसे व्यक्ति को अगर चुनेंगे उसकी अपेक्षा जो कि ईमानदार नहीं है, ठीक, और यह व्यक्ति ईमानदार है और एक्टिवनेस है, एक्टिवनेस नहीं है, ठीक ना, ईमानदार है और बुद्धिमान है लेकिन एक्टिवनेस नहीं है, आलसी टाइप का थोड़ा, तो उसके मुकाबले यह काफ़ी अच्छा काम करेगा। तो उसका चुनाव ना करें इस परिस्थिति में, लेकिन इसका चुनाव करें जो कि ईमानदार है। ईमानदार सबसे बड़ी चीज़ होती है, ऑनेस्टी is best policy क्यों कहा जाता है, ठीक ना। तो ये चीज़ हो गई। और तीसरी चीज़, ऐसी परिस्थिति हो जाए कि मान लीजिए आपके पास तो ईमानदार है और एक्टिवनेस भी है लेकिन बुद्धिमान नहीं है, वो खुद से अपना दिमाग नहीं लगाता है, जब आप जितना बोलते हैं उतना ही करता है, ठीक ना। आपका बात बात पे आपको कॉल करता है कि मुझे यहाँ पे क्या करना होगा, वहाँ पे क्या करना होगा, खुद का कॉमन सेंस नहीं है। तो ऐसे भी व्यक्ति को चुनाव कर लें, लेकिन ईमानदार जिसके पास नहीं है, सत्यनिष्ठा नहीं है, उस व्यक्ति को कभी चुनाव ना करें, ठीक।
और अगर तीनों मिल जाता है तो सुभान अल्लाह, एकदम काम एकदम परफेक्ट होगा, ठीक ना। तो अगर आप किसी व्यक्ति का चुनाव करें लाइफ में कभी भी जीवन में, तो इन चीज़ों को ध्यान रखिएगा, ठीक। कांट की बातें बताई गई बातें हैं जो एथिक्स में बताई गई। देखिए ये आई ए एस के लिए जो स्टडी होता है उसके लिए ये बताया जाता है। तो सोचा कि काफ़ी अच्छा इंटरेस्टिंग टॉपिक है तो क्यों ना आपके साथ शेयर किया जाए। पसंद आया होगा तो दोस्तों को और भी शेयर कीजिएगा। धन्यवाद। जंगल आए हो देख लीजिए आप लोग भी थोड़ा, ठीक ना, गांव का जंगल है। तो यहाँ से अभी हम पत्ता उत्ता ले जाएंगे, ठीक। वैसे भारत का आदमी हूँ तो काम तो करना पड़ेगा भाई। चलिए मैं सारा का सारा जंगल दिखा दिया एक शॉट में। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। अपना ख्याल रखिएगा, टेक केयर, thank you.